तो लास्ट क्लास में आप लोग अब माइक अपना ऑफ कर दें, इस बात का विशेष ध्यान रखें। जब मैं पढ़ा रहा हूं तो माइक ऑन ऑफ रखें और जब कुछ पूछना हो तभी उसको ऑन करें, इस बात का आप विशेष ध्यान रख लीजिए, ठीक है। तो बेसिकली लास्ट क्लास जब हम किए थे तो उसमें हमने ये प्रयास किया था समझने का कि LAW का मतलब क्या होता है, मीनिंग क्या है LAW का, उसको समझने का हमने प्रयास किया था। अभिषेक कुमार अपना माइक बंद करें आप। तो उसी को आगे बढ़ाते हुए आज हम समझने का प्रयास करेंगे कि MEANING OF LAW क्या है। उस क्लास में हमने आपको बताया था कि आप जब जन्म लेते हैं तब से लेकर के जब मरते हैं तब तक LAW आपका पीछा नहीं छोड़ता। जब आप जन्म लेते हैं तो बर्थ सर्टिफिकेट की बात होती है, फिर आप स्कूल में एडमिशन लेते हैं तो वहां भी आपको LAW से देखना पड़ता है, डेट ऑफ बर्थ या फिर टेंथ क्लास का सर्टिफिकेट आज भी मान्य है। फिर आपको इनकम एफिडेविट बनाना पड़ता है। उसके बाद फिर आप कॉलेज में जाते हैं, कॉलेज में एडमिशन लेना, एग्जाम देना, यदि एग्जाम नहीं लिया जा रहा है तो क्यों नहीं लिया जा रहा है, उसमें भी LAW है। फिर आगे चलते हैं, शादी की बात करते हैं तो शादी भी आपको किस LAW के तहत होनी चाहिए, हिंदू मैरिज एक्ट, मुस्लिम के तहत होना चाहिए, क्रिश्चियनिटी में होना चाहिए, कैसे होना, हर चीज LAW से गवर्न होता है। और उसके बाद फिर आगे आप मान के चलो यदि कोई कार खरीदना चाहते हैं, परचेज करना चाहते हैं, फिर भी आपको इंश्योरेंस कैसे होगा, कौन सा होगा, वन पार्टी, टू पार्टी, ये पार्टी, वो पार्टी, बहुत तरीके की चीजें होती है। हर चीज LAW से रेगुलेट होता है। और आगे चलते चलते जब आप मरते हैं तब भी सर्टिफिकेट बनता है, succession certificate. You must have heard about the succession certificate. यदि ए और बी है, इसको आप ऐसे समझिए, ए है और बी है और ये दोनों इसका एक्स का बच्चा है। यदि एक्स के पास कुछ प्रॉपर्टी है जो कि एक्स के पोजीशन में है, एक्स के नाम पे है, ये दोनों इसका बच्चा है, एक्स की डेथ हो जाती है तो अब वो प्रॉपर्टी क्या अपने आप इसके इसके बीच में बट जाएगा, कितना शेयर बटेगा, विल करना है या नहीं करना है, किसको किया गया है नहीं किया गया है, ये सारी चीजें कैसे कैसे गवर्न होती है LAW से। फैमिली में पार्टीशन करना है LAW से, हर चीज LAW से गवर्न होती है। इसीलिए LAW को जानकारी, LAW की जानकारी रखनी चाहिए। बट अनफॉर्चुनेट ये है कि हमारे देश में LAW की जानकारी बहुत कम है, लीगल लिटरेसी बहुत कम है। इसीलिए ये बेसिक चीजें आपको बतानी जरूरी है कि LAW का मतलब क्या होता है। लोग समझते नहीं, उनको लगता है कि चलो सब चीज ठीक है, LAW नहीं भी रहेगा तो काम चल जाएगा, लेकिन ऐसी बात नहीं है। LAW का होना बहुत जरूरी है। यदि आप चाहते हैं कि आपका, आपकी जो सोसाइटी है वो एक सही डायरेक्शन में चले तो LAW का होना बहुत जरूरी है।
इसी बात को इस चैप्टर में, इस पूरे पैराग्राफ में बताया गया है कि क्या है नेसेसिटी LAW का। यहाँ पूछा गया है have you ever felt the necessity of law कभी आपको ऐसा महसूस हुआ कि क्या आवश्यकता है LAW की, क्या जरूरी है डे टू डे लाइफ में? फिर ये बात करता है डेथ सर्टिफिकेट और वायलेटिंग ट्रैफिक रूल्स, हर जगह LAW की बात करता है। फिर बात करता है कि सोर्सेस ऑफ LAW क्या है, कहां से आता है LAW, कैसे, कौन था ये पहला बंदा जो ये पता किया कि LAW होना चाहिए। नीचे जब हम आगे इस चैप्टर में आगे बढ़ेंगे तो फिर कुछ थ्योरीज जो पहले के हैं उन थ्योरीज के बारे में भी बताया गया है, जो कि हम बताएंगे। तो इसमें ज्यादा कुछ था नहीं इस पार्टिकुलर पैराग्राफ में, सिर्फ इतना है कि LAW की आवश्यकता क्या है और कुछ एग्जाम्पल्स दे रखे हैं कि यहाँ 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 LAW की जरूरत होती है ता, ताकि आपको यह एहसास हो जाए कि LAW एक ऐसा क्षेत्र है, एक ऐसा एरिया है जहां से आप बच के निकल नहीं सकते, हर जगह आपको LAW से काम करना होता है। अब फिर अगला क्वेश्चन आपके दिमाग में हो सकता है कि LAW यदि ना रहे तब क्या होगा? LAW यदि ना रहे तो सोसाइटी में एनार्की आ जाएगा, लॉलेसनेस आ जाएगा। मैं आपको कहानी बताऊं, जब हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बना उस समय की बात है, तो जब अंग्रेज चले गए, लॉज तो उन्हीं के द्वारा बनाए गए थे। आज भी हम आईपीसी पढ़ते हैं जो कि 1860 का बना है। 1860 में तो कौन बनाया? अंग्रेज बनाया। एविडेंस एक्ट पढ़ते हैं, CRPC भी 1898 का था, अब चेंज हुआ है जाकर के। ऐसे Family Law के हिंदू मैरिज एक्ट हैं, बहुत सारी ऐसी, हाँ, हिंदू मैरिज एक्ट तो खैर आजादी के बाद बना है, बट ऐसे बहुत सारे कॉन्ट्रैक्ट एक्ट की बात अभी कर रहे थे लास्ट लेक्चर में, 1872 का है। ऐसे बहुत सारे लॉज हैं जो आजादी के पहले बने थे। तो एक क्वेश्चन आया था जो LAW बना रहे थे, जो आजादी के बाद ये सोचा था कि हम संविधान बनाएंगे और इसको कैसे देश को चलाना है, तो LAW का होना जरूरी है। तो उस समय उनके दिमाग में एक प्रश्न आया था कि क्या गोरों के द्वारा, अंग्रेजों के द्वारा बनाए गए सारे लॉज को हम खत्म कर दें क्या यहाँ पे, और उसके बाद फ्रेश LAW बना देते हैं ताकि आगे हम इसको प्रोसीड कर पाए। एक प्रश्न तो ये था। दूसरा ये था उसका काउंटर में कि यदि हम ऐसा करते हैं तो आजादी का क्या मतलब होगा? लॉज वही हैं जो गोरों ने बनाए, सारी चीजें वही है, वैसे ही है, वही लॉज हैं जिसको यूज करके भगत सिंह को फांसी पे चढ़ा दिया गया, वही लॉज है जिसको यूज करके गांधी को कई दिनों तक जेल में डाला गया, और अब हम कह रहे हैं कि आजादी मिल गई और लॉज वही रहेंगे, तो फिर आजादी का क्या फायदा? It means what? It means आजादी तो सिर्फ पेपर पे मिली है, कागज पे मिली है। तो फिर अगला उसमें ये चीज था उसका जो काउंटर था कि चलो ये बात तो सही है, लेकिन यदि हम सारे लॉज को रिपील कर दें, खत्म कर दें कि गोरों के द्वारा बनाए गए सारे लॉज हैं डस्टबिन में फेंक दो, for the sake of example, यदि ऐसा करते हैं तब अब इमेजिन कीजिए कि जो सोसाइटी उस समय क्या होगा, लॉलेसनेस होगा, वहां पे कोई लॉ नहीं काम करेगा फॉर द टाइम बीइंग, चाहे कितना भी समय क्यों ना हो। लॉ बनाना तो आसान काम नहीं है, इतने सारे लॉज थे बनाए गए अंग्रेजों के द्वारा, वो सबको एक ही बार में आप उठा के फेंक देते तो जो लॉ नया बनता वो संवैधानिक तरीके से बनता, उसमें डिबेट होता, डिस्कशन होता पार्लियामेंट में, फिर जाके लॉज बनता। सोचिए कितना साल लग जाता उन तमाम लॉ को फिर से रीइंस्टेट करने में, तीन साल, चार साल, पांच साल, दस साल भी लग जाते या ज्यादा लगते। तो क्या दस साल तक क्या हम लॉलेसनेस रहता सोसाइटी में? दस साल तक क्या करते, कैसे गवर्न होता? क्या किसी का कोई मर्डर कर देता, किसी का कोई रेप कर देता, किसी का कोई ऑफेंस कर देता? ये सब प्रश्न जब उठा तो जो उस समय के हमारे दिग्गज नेता थे, लॉ के जानकार थे, उन्होंने कहा कि नहीं, ऐसी बात नहीं है, हम इन तमाम लॉज को जो पहले बने गए बनाए गए हैं गोरों के द्वारा, उसको as it is carry forward करेंगे ताकि लॉलेसनेस नहीं आए। ये जब हम फर्स्ट पैराग्राफ आपको बता रहे हैं तो इंपॉर्टेंस ऑफ लॉ की बात कर रहा है, इसीलिए मैं आपको ये बताया, और इसको अच्छे तरीके से हम बताएंगे आपको जब हम कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में पढ़ेंगे और आर्टिकल 13 के बारे में पढ़ेंगे। ये जो मैंने कहानी अभी छोटी सी कहानी आपको बताई कि आर्टिकल 13 ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में इसी का सार दिया गया है। जब आप वहां पढ़ेंगे तब चीजें ये और ज्यादा क्लियर हो पाएगी। ठीक है, चलिए हम देखते हैं कि क्या है meaning and definition of law. उसमें कहता है यहाँ पे कि law signifies a rule applied indiscriminately to all actions. अब लॉ की बात करते हैं तो सबसे पहले प्रश्न ये उठता होगा आपके दिमाग में कि क्या लॉ सबके लिए इक्वल है क्या? क्या गांव में रहने वाला एक किसान या फिर शहर में रहने वाला एक बहुत बड़ा वीआईपी या फिर कोई बहुत बड़े गवर्नमेंट पोस्ट पे रहने वाला व्यक्ति, क्या उस पे समान लॉ अप्लाई होता है या नहीं होता है? कोई जवाब दे पाएंगे इसका?
बिल्कुल सर।
समान
बिल्कुल सर, नहीं सर।
हाँ सर।
इन जनरल होता है सर।
केवल केवल सर ये
की लॉ की बात कर रहे हैं। जैसे
आर्टिकल 13 में लिखा हुआ
राष्ट्रपति और राज्यपाल
एक एक करके भाई, एक एक करके मछली बाजार मत
है सर।
सर सर अगर तो रा- जी, अगर सर राइट्स की
बनाओ भाई, जब एक व्यक्ति बोल रहा है तो बोलो। हाँ
कानून के नज़र में सर सब
बात आती है
हाँ,
तो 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 सर कई कई राइट्स, अब जैसे राइट क्या नाम है, इक्वालिटी बिफोर लॉ है और इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ है।
अब सर इक्वल प्रोटेक्शन जो है वो क्या नाम है, वो माइनॉरिटीज के लिए, जैसे ओबीसी एससी एसटी रिजर्वेशन के लिए, ये उनके लिए बनाया गया है। अगर हम तो बोलते कि इक्वालिटी बिफोर LAW है, सामान्य है सब लोग, तो फिर उसका वायलेशन हो जाता है, क्योंकि हमारी सोसाइटी में स्टार्टिंग से सर जो वर्ग नहीं उठे उसको उठाने के लिए इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ LAW बनाया गया है। तो ये फंडामेंटल राइट भी सर जैसे आपने पहले भी बताया था कि ये नेचर में क्या होता है, मतलब एब्सोल्युटली नेचर नहीं होते सर, कई बार इसको सर वो भी कर दिया जाता है, इन्फ्रिंज भी कर दिया जाता है स्टेट द्वारा। तो सर ये चीज है, सब चीज मतलब सबके लिए इक्वल नहीं होते सर, क्रिमिनल के लिए इक्वल नहीं हो सकता, कुछ कुछ क्रिमिनल को कुछ कुछ मिलता है, उसको सर बाहर घूमने की अनुमति नहीं दी जाती अगर उसको वारंट इशू हो जाए। तो सर मेरे मायने में तो यही है सर।
और किसी को कुछ बोलना है?
सर मैं मैं मैं, मैं बोल रहा हूँ।
हाँ हाँ बोलिए बोलिए।
सर अभी तक जितनी Basic Classes ली हैं तो सबसे पहले जब हम कॉन्स्टिट्यूशन में पढ़ते हैं तो उसमें लिखा हुआ होता है we the people of India. तो जो कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा हुआ है तो पीपल ऑफ इंडिया है तो वो सभी पे लागू होगा। वहाँ पे we the people of India करके है, यहाँ से मैं कर रहा हूँ।
नहीं, वो बात तो मैं इस बात इस बात से मैं डिनाई नहीं कर रहा कि LAW सब पे लागू होगा, लेकिन मेरा प्रश्न ये था कि क्या सभी लोगों पे समान तरीके से एक जैसा LAW लागू होगा?
कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा है उसको फॉलो करना है। हम्म। हम्म।
प्रश्न ये था, सब पे लागू होगा, we the people of India, I understand that कि LAW सब पे लागू होगा क्या, लेकिन सब पे एक समान LAW होगा?
हाँ। जी जी। तो सर उन्होंने जिस तरह के काम किए हो, हाँ, जैसा अपराध होगा वैसा ही उनके ऊपर LAW लगेगा, मींस कैटेगराइज्ड होंगे इस
हाँ बताइए।
Sir, may or may not be, sir.
तरीके से कि जो
हम्म
If you are talking about the SC and ST, they have
hmm.
hmm hmm hmm
a special law. And we are talking about the criminal, they have also special law.
Hmm
And for disabled, for handicapped person, there is another law. So it may or may not, depending upon the situation, sir.
hmm hmm Okay fine fine fine, ठीक है ठीक है,
सर LAW सर कुछ बोलना चाहते हैं सर, बोले।
पूछिए पूछिए पूछिए, बोलिए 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 बोलिए, कोई बात।
सर LAW तो सब पे सेम लगेगा सर, लेकिन फाइन का जो डेफिनेशन होता है वो वेरी करता है सर।
हम्म
अगर किसी गर, कोई गरीब और कोई अमीर एक ही ऑफेंस करे तो, और क्या कहते हैं, किसी गरीब को पचास पचास लाख का जुर्माना लग जाए, बाय चांस सपोज करते हैं सर, और किसी अमीर को ही, उसी बहुत अमीर है वो, पचास लाख उसको भी लग जाए, तो उसके लिए अमीर के लिए पचास लाख देना उतना कोई वैल्यू नहीं है उसके, वो तुरंत दे देगा, उसको डर भी नहीं लगेगा पैसे देने में, ना उसको क्राइम का क-, अ, कुछ उससे फर्क पड़ेगा। लेकिन गरीब के लिए उसको कई पुश्तें लग जाएँगे उसको कवर अप करने के लिए। तो सर इसीलिए कहा जाता है, अ, सर आचार्य कौटिल्य से ही फाइन से लिया गया है वहाँ से definition.
Hmm
The amount of fine should not be excessive but it can be unlimited and it varies from person to person.
Hmm very good, ठीक है, कोई बात नहीं, हम हाँ हाँ पूछिए, बोलिए बोलिए, कोई दिक्कत नहीं, बोलिए।
सर, सर हमको कुछ बोल।
मैं ये कह रहा हूँ कि सर जो पहले से ही अपराधी होते हैं तो सर उनको <clears throat> ज्यादा उससे देखा जाता है सर नजर से सर। लेकिन सर लॉ तो एक ही तरह का होता है सर मतलब सब पे एक जैसा ही लगेगा।
हम्म
सर जैसा आपने बताया सर जुडिशरी में प्रिजम्पशन ऑफ कोर्ट होता है सर कोर्ट बिल्कुल सर गिल्टी नहीं मानता है।
हम्म।
तो सर इस तरह से अगर देखा जाए कि सर कोर्ट तो सर हर उस पे एक ही लॉ लगाएगा सर हर चीज पे सर हर बंदे पे मतलब।
आ, वो जो आप प्रिजम्पशन ऑफ कोर्ट बोल रहे हैं that is presumption presumption of innocence ठीक है वो हम uh, बताएँगे।
Repeated offender.
uh, जब आप पहली बार अपराध करते हैं तो ये प्रिजम्पशन किया जाता है कि वो आप इनोसेंट हैं।
सर
मैं बताऊँगा ये तमाम चीजों को बताऊँगा पेशेंस रखिए थोड़ा सा पेशेंस ठीक है?
सर
Sir in general case में सर LAW सबके लिए बराबर है लेकिन सर ये वेरी करता है इस पे मतलब केस टू केस पे।
sir
जैसे सर कोई advocate है तो सर वो अगर कोर्ट जा रहा हुआ जा रहा है तो अगर उसने मर्डर भी किया हुआ है तो उसे पुलिस अरेस्ट नहीं कर सकती।
ठीक हम्म ठीक है ठीक है ठीक है।
सर जो LAW है सर वो रिजिड नहीं है रिजिड नहीं है सर वो फ्लेक्सिबल है वो चेंज होता रहता है अकॉर्डिंग टू condition.
राइट राइट ठीक। Need according to the need.
सर कानून Sir कानून की नज़र में सबको ही बराबर है। मेरे अनुसार एक राष्ट्रपति और राज्यपाल पे शायद सर एक्सेप्शन है। ये जो O B C S C S T sir ये तो एक समान पैमाने पे लाने के लिए ये जो रिजर्वेशन होते हैं।
हम्म
इसका मतलब ये नहीं कि सर कानून एक सबके लिए डिफरेंट हो गया अलग अलग लोगों के लिए।
हम्म हम्म।
एक एक्सेप्शन में सर राष्ट्रपति और राज्यपाल हैं। मैंने क्लास के अकॉर्डिंग भी सर जहाँ तक मुझे जानकारी है।
ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है कोई बात नहीं वेरी गुड। चलिए हम देखते हैं कि इसमें क्या कहता है। कहता है कि LAW का डेफिनेशन समझा रहा है, क्या है LAW. डेफिनेशन हम समझाएँगे आपको जब हम कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ाएँगे, उसमें आर्टिकल 13 में डेफिनेशन भी बताया गया है LAW का मतलब क्या होता है, लेकिन उसको छोड़िए वो ज्यादा अभी टिपिकल है, आप इसको समझिए। कह रहा है कि law signifies a rule applied indiscriminately to all actions. It is a notional pattern of conduct to which actions do or ought to conform. देखो ऐसा है कि ये सब लीगल बहुत तरीके से अलग तरीके से लिखा है, नहीं समझ में आएगा तो पेशेंस रखिएगा, मैं बताऊँगा। Law is a large body of rules and regulations based mainly on general principles of justice, fair play and convenience, and which have been worked out by governmental bodies to regulate human activities. ये जो बात कर रहा है, इस बात को समझिए, ये कह रहा है कि law is a large body of rules and regulations. Law क्या है? एक सेट ऑफ रूल्स है, रेगुलेशंस है, इसमें अंतर होता है दोनों में, कभी और बात करेंगे, या फिर मेरे चैनल पे जाकर के the legal Indian पे आप एक बार सर्च करना difference between act, rule, regulations, तो एक वीडियो आपको मिलेगा, वो आप जरूर देखना जाकर के। बाद में मैं बताऊँगा, है पेशेंस, मैं बस आपको एक आइडिया दे रहा हूँ कि इस सब में डिफरेंस होता है। अभी के लिए मान लो कि सब एक ही है, तो कह रहा है कि LAW जो है एक लार्ज बॉडी है ऑफ रूल्स एंड रेगुलेशंस, जिसमें बहुत सारे रूल्स, बहुत सारे रेगुलेशंस हैं, उसी को LAW का दिए।
अब क्वेश्चन है कि कैसे बनाया गया भाई? अपने आप ऊपर से तो नहीं टपक गया ना, बनाया होगा कोई तो बनाया होगा, किस बेसिस पे बनाया? तब आगे आंसर करता है कि बेस्ड किस चीज पे बेस्ड है? Mainly on general principles of justice. क्या है, क्या है ये जनरल प्रिंसिपल ऑफ JUSTICE, कोई बता पाएंगे क्या होता है general principle of JUSTICE?
sir principle of natural JUSTICE की
हाँ
सर जो रीजनेबल हो।
Equality before the law and equal protection of law, sir.
दोबारा बताइए,
Equality before law and equal protection of law.
दूसरे और कोई बता सकते हैं what is general principles of JUSTICE?
Sir natural JUSTICE.
Sir general principle वो ऑफ JUSTICE ये है कि जो मतलब एक अ, जो प्रिंसिपल जो एक मसीहा है जो न्याय न्याय करता है।
ठीक है, तो न्याय जो करता है वो मसीहा, वो किस सिद्धांत पे करता है, किस सिद्धांत को मापदंड बना करके करता है कि ऐसा ही होना चाहिए?
सर मे,
सर LAW को।
LAW तो
सर मेरे समझ से अगर
LAW को।
नहीं नहीं, मैं LAW तो
सर मेरे समझ से अगर वो दो
सर मैं बोलूं सर?
मेरी बात सुनो पहले, मेरी क्वेश्चन को पहले समझ लो। ये कह रहा है कि ये जो LAW बना, ये जो LAW बना, ये तो बन गया, इसके बारे में हम बात नहीं कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं कि किस बेसिस पे ये बना, क्या था वो बेसिस, कुछ तो होगा, कुछ डॉक्यूमेंट्स होंगे, कुछ ऐसे ऑब्जर्वेशंस होंगे।
Constitution of India.
सर हेलो
ये ये स्टेट
कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया से हम ऊपर की बात कर रहे हैं, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया छोड़ दो, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया तो यहाँ मान के हाँ बताइए,
सर तीन रूल है।
Sir proportionality,
वो
तीन रूल है सर, एक तो है
रीजनेबिलिटी और natural JUSTICE.
एक एक करके यार, एक एक करके आप हाथ उठाएं, ऐसे मत करो यार, मछली बाजार मत बनाओ, सबको मौका मिलेगा, जब मैं बता रहा हूँ सबको मौका दूंगा तो भाई और सो वरीड।
ए,
आप बताएं
Sir proportionality, reasonability और नेचुरल JUSTICE.
क्या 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 नेचुरल JUSTICE मीन्स व्हाट?
सर मतलब कि अ, जो एक रीजनेबल चीज होनी चाहिए कि मतलब कि अगर जैसे किसी ने उसे दिखना चाहिए कि मतलब कि JUSTICE हो रहा है सिर्फ।
ठीक है, और कोई बता सकते हैं? ठीक है, I got your point, got your point.
sir मेरे सर मेरे समझ से सर तीन चीजें, जैसे मान लीजिए सर कोई कोई दोषी है तो
सर हम बताते हैं सर।
जब सुनो, एक बात सुनो, एक बात सुनो, एक बात सुनो, जब कोई भी व्यक्ति, कोई भी बच्चा बोल रहा हो तो दूसरा उसके बीच में ना बोले, उसको कंप्लीट होने दो, समय दूंगा मैं, फिर बोलना।
वो कोई सर कोई भी
अब बताइए।
सर अगर कोई कोई अपराध किया है तो उसको मतलब कोई अपराध किया तो सर उसको बोलने का हक होना चाहिए।
हम्म
वो अपराधी है फिर भी उसको बोलने का हक होना चाहिए, पहला चीज।
हम्म हम्म
दूसरा कि सर कोई कांड भी किया तो रीजनेबल सर रीजन होना चाहिए, आप रीजन लिख के सर उसको पेश करेंगे, मतलब जो कुछ भी वो बोला है तो कोई अपराध किया है।
हम्म हम्म हम्म
दो ये हो गया, एक और सर था बट थोड़ा सा कंफ्यूज हो रहे हैं दो सर।
हम्म, ठीक है। सबसे पहला, छोड़ दो, छोड़ दो, अब रहने दो।
सर हम बता रहे हैं सर।
सबसे पहली बात यह है कि प्रिंसिपल ऑफ JUSTICE, ये JUSTICE कोई नया कंसेप्ट नहीं है। ये जो JUSTICE का सिद्धांत जॉन रॉल्स वगैरह यदि आप पढ़ोगे, जो पॉलिटिकल साइंस के हैं उनको आइडिया होगा, प्रिंसिपल ऑफ JUSTICE बहुत पुराना कंसेप्ट है।
एग्जाम्पल मैं आपको दूं ताकि ये जो लिखा हो उसको छोड़ो, ये तो आप पढ़ लोगे समझ में आ जाएगा। एग्जाम्पल मैं आपको बताऊं, JUSTICE का सिद्धांत का मतलब क्या होता था कि शुरुआत के दिनों में JUSTICE कैसे दिया जाता था। शुरुआत के दिनों में JUSTICE राजा करते थे, राजा। अभी देखा होगा मूवी वगैरह में आप, कौन सी मूवी आ रही है इस पे बेस्ड एक मूवी है, कौन सी मूवी है जिसमें राजा JUSTICE करता है, ये ऋतिक रोशन वाला कौन सी मूवी है? जोधा अकबर। जोधा अकबर देखा आपने?
सर जोधा यस सर जोधा।
देखा है आपने?
पृथ्वीराज आ रही है सर अभी अक्षय कुमार की।
अरे वो
सीरियल भी देखा।
मोहनजोदारो सर।
जोधा अकबर देखा है नहीं देखा ये बताओ।
यस
यस सर देखा
सर
सर देखें।
है।
देखा है सर।
उसमें मैं एग्जाम्पल लेके समझाता हूं कि जनरल प्रिंसिपल का मतलब क्या होता है। जोधा अकबर यदि आपने देखा है तो उसमें एक प्रश्न उठता है, प्रश्न ये उठता है कि जो हिंदू लोग हैं, जो अकबर के प्रजा हैं, जब वो रिलीजियस वर्शिप के लिए कहीं जाते हैं तो उनको तीर्थ यात्रा जब जाते हैं तो उनको कुछ ना कुछ पैसा, उनको टैक्स लगाया जाता है, उस तीर्थ यात्रा पे टैक्स लगाया जाता है।
तीर्थ यात्रा सर।
तो जब टैक्स लगता है उस पे, तो फिर ये बात राजा को पता चलता है कि भाई जो भी हमारे राज्य में जो लोग हैं, चाहे किसी भी मजहब को के हों, और इस पार्टिकुलर सिचुएशन में जो हिंदू मजहब के लोग थे उन पे टैक्स इसलिए लगाया जाता है क्योंकि वो तीर्थ यात्रा करने के लिए जाते हैं। तो फिर इस पे मीटिंग बुलाई जाती है कि क्या होना चाहिए। तो जो आला दर्जे के जो वहां पे होते हैं आ, उनके दरबार में लोग, उनका कहना होता है कि नहीं, यदि हम टैक्स को खत्म कर देंगे तो फिर हमारा खजाना खाली हो जाएगा। ऐसा प्रश्न उठता है। लेकिन फिर भी अकबर का जो निर्णय होता है, राजा है, न्याय करेंगे, तो निर्णय ये होता है कि नहीं, जिस व्यक्ति को जिस पे भी फेथ हो, चाहे किसी भी मजहब का हो, फर्क नहीं पड़ता, उस पे उसका हक है और उससे मिलने के लिए, उससे पूजा करने के लिए, उससे अर्चना करने के लिए कोई जा रहा है तो इस पे टैक्स नहीं लगना चाहिए। और वो कहता है कि नहीं, आज से जो भी टैक्स की चीजें हैं उसको खत्म हो जानी चाहिए। ये याद आ रहा है, आपने देखा, मूवी देखा है? हाँ,
यस सर।
यस सर देखा है सर। उसमें था सर क्या कि सर उसमें था सर जो मुस, सर उसमें जो मुस्लिम्स जो होते थे ना सर, मुस्लिम्स से पहले टैक्स नहीं लगाया जाता था, सिर्फ हिंदू पे लगाया जाता था सर।
दूसरा, हाँ हाँ बोलो। हाँ हम्म हम्म
तो उसमें बोला गया था सर कि अगर टैक्स लगेगा तो हिंदू और मुस्लिम दोनों पे टैक्स लगेगा सर, कुछ भी।
हम्म हम्म
तो सर वही हटाया गया था सर।
ठीक है। अब दूसरा,
जज, जजिया टैक्स।
सर इस टैक्स को ज़कात कहते थे।
तो सुनो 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 मेरी बात, मेरी बात सुनो, कोई
जजिया टैक्स।
जजिया कर।
कोई बात नहीं, ठीक है, टेक्निकलिटीज छोड़ो, इस बात को समझने का प्रयास करो कि उस जमाने में LAW जो अभी पढ़ रहे हैं ना, जो कोडिफाइड हैं, आप बुक पढ़ लेते हैं, ये निकाल लेते हैं किताब, नहीं था। लेकिन अकबर ने क्या किया, बोला नहीं, मजहब वाले में टैक्स नहीं लगाना। दूसरा एग्जांपल देते हैं उसी मूवी का।
मैडम आती है, उनकी जो जोधा होती है, तो उनका ये होता है कि वो हिंदू हैं तो भाई रहेंगी मुस्लिम के महल में। तो उन्होंने कहा कि देखो हम एक ही शर्त पे जाएंगे, जब आप किसी कोने में एक मंदिर बनवाओगे। ऐसा था कुछ प्रश्न, ऐसा ऐसी बातें थी?
Yes sir.
सर शादी के टाइम पे था सर, एग्रीमेंट
Yes
राइट,
हुआ था।
Yes sir.
हाँ। तो अब उस सिचुएशन में क्या था कि जनरल प्रिंसिपल यह है कि हर व्यक्ति को कम से कम वो किसको मान रहा है, किस पे उसका फेथ है, उसको कम से कम वो करने दिया जाए, तो उसमें वो एग्री कर जाता है।
Yes sir, ऐसा था सर।
एक और एग्जांपल देते हैं, आ, न्याय का घंटा का नाम सुना होगा आपने। न्याय का घंटा गूगल पे टाइप करना, Jahangir का।
Yes sir, Jahangir, yes sir, Jahangir का था सर।
Yes
Yes sir.
जहांगीर जो था, जहांगीर जो था वो न्याय की जब हम बात करते हैं, जब हम LAW की बात करते हैं, जब हम LLB की बात करते हैं, जब हम कानून की बात करते हैं, जब हम फिलोसफी की बात करते हैं, Jurisprudence की बात करते हैं, LAW की, तो जहांगीर को याद किया जाता है।
sir, yes sir.
क्यों किया जाता है? उसने क्या किया था कि अपने प्रजा में और जगह जगह पे, जिस तरीके से यूपी में अभी हाथी लगवा दिया गया, अभी आपने कुछ साल पहले एक गवर्नमेंट की जो है यूपी में थी, हाँ मायावती जी ने, उन्होंने क्या किया, हाथी लगा दिया हर एक जगह पे।
यस सर, मायावती गवर्नमेंट थी।
आप नोएडा या इधर उधर जाओगे तो आपको अभी भी दिखेगा। फिर दूसरा गवर्नमेंट, हाँ दूसरा गवर्नमेंट आया तो बहुत सारे मूर्ति को खत्म भी करवा दिया, तोड़ <laughs> तोड़ करवा दिया।
पार्क में है सर।
तो खैर उसको छोड़िए, मैं उन दिनों की बात कर रहा हूं। तो जहांगीर ने हर चौराहे पे एक घंटा लगा दिया था और कहा था कि यदि आपके पास आपको लगता है किसी भी तरीके का इनजस्टिस हो रहा है तो कुछ नहीं करना, कहीं नहीं जाना, उस घंटे को बस खींच लेना, बजा देना बस, बाकी हमारे सारे जो ऑफिशियल्स हैं वो आपके पास पहुंच जाएंगे और आपका, आपके साथ जो इनजस्टिस हुआ है उसको समझा, उसको एक्चुअली सॉल्व करने का प्रयास करें। इसलिए उनको याद किया जाता है। इतना इजी एक्सेस किया कि हर व्यक्ति न्याय पा सके। आज भारत की स्थिति देखिए, एक गरीब व्यक्ति ऊपरी अदालत में आने के लिए सोचना पड़ेगा उसको, इतने पैसे, वकील का फी, बहुत तरीके के झमेले हैं, मैं उसमें नहीं जाना चाहता, मैं सिर्फ आपको बता रहा हूं कि जनरल प्रिंसिपल्स ऑफ JUSTICE का मतलब क्या होता है। यही होता है। कोई LAW नहीं है, कोई किताब नहीं है जिसको देख करके राजा बोलेगा कि हाँ ये सही है, ये गलत है। लेकिन फिर भी ये जो, ये जो इंट्रिंसिक चीज है वही है प्रिंसिपल जो बात कर रहे हैं हम JUSTICE की। एक और फेमस स्टोरी है जिसमें जब जहांगीर एक्चुअली इनकी वाइफ जब गई शिकार करने, तो है, बताइए, आप बताइए, आप बताइए, यदि आपको पता है तो आप बताइए।
Yes sir, yes sir. Yes sir.
हाँ बताइए, कोई इशू नहीं।
Sir वो इस तरह का केस था सर, जहांगीर और सर उनकी वाइफ जो थे वो शिकार पे गए थे सर।
हाँ ठीक है। हम्म
तो सर जब वो शिकार पे गए थे तो सर उनकी पत्नी जो है सर तीर बाण चला रही थी सर।
हम्म
और सर वो किसी के पति को जाकर लग गया था सर, कोई लेडीज थी को जाकर तो सर फिर उस उनकी पत्नी ने सर आगे बोला था जहांगीर को कि तुम्हारी पति ने जो है मुझको तीर मार दिया सर।
Right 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 हम्म हम्म हम्म।
तो सर फिर इसके बाद जहांगीर ने कहा था कि इनका पति तुम्हारे सामने खड़ा है, तुम इनके पति को मार दो। सर इस तरह का केस था सर।
हम्म। हाँ कुछ इस तरीके की चीज़ें थी। तो जब वो व्यक्ति, जब वो लेडी आई कि जो है आ, उसके पति की स्थिति खराब है, वो मर गया है एक्चुअली, क्योंकि किसी ने बाण उस पर मार दिया, तीर धनुष का जमाना था तो वो कर दिया। तो फिर जहांगीर ने फैसला सुना दिया कि भाई यदि कोई किसी ने तुम्हारे पति को तीर और बाण से मार दिया तो भाई ऐसा है कि तुम भी उसके पति को मार दो। और जब पता चला कि उसकी पत्नी स्वयं थी, जो राजा था उसकी पत्नी तीर बाण चलाई थी, उसके हस्बैंड को मार दी थी, तो उसका पति कौन था? राजा स्वयं था। जब ये बात पता चला तो फिर भी जहांगीर ने कहा कि मैंने जो बोल दिया वही सत्य है, और आदेश दिया आपने उसको कि मार दिया जाए हमें, जस्टिस तभी सर्व होगा। तो एक बहुत ऊँचे दर्जे का जो मापदंड है जहांगीर के बारे में, या ऐसे बहुत सारे और भी लोग हैं उनके बारे में ये कहा जाता है। तो हम इतिहास से भी सीखते हैं, उस समय किताबें नहीं थी हमारे पास, बेयर एक्ट्स नहीं थे, लेकिन फिर भी हम IDEA OF JUSTICE की बात कर रहे हैं, प्रिंसिपल ऑफ JUSTICE की बात कर रहे हैं। और वहीं से निकल करके ये जो तमाम तीन चार कहानी आपको बताया, ये टाइम पास करने के लिए नहीं था, ये इस चीज को समझने के लिए था कि उसी चीज को ध्यान में रखते हुए एक अलग थ्योरी का हमने जब बनाया, जब हमने लिखने और पढ़ने की कला सीख ली, तब इन, इन्हें हमने कहा कि प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल JUSTICE है। मतलब जन्म से ही by virtue of your birth आपके पास कुछ चीजें आ जाती है ऑटोमेटिक, उसी को कहते हैं प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल JUSTICE, जिसमें कहता है कि सबसे पहले तो कोई भी डिस्प्यूट हो, कुछ भी हो, तो राइट टू हियर, दूसरे पार्टी को सुन तो लो। दो व्यक्ति हैं, दोनों के बीच में डिस्प्यूट हो गया, तो न्याय का सिद्धांत यह कहता है कि दोनों पार्टी को सुनने के बाद ही आप फैसला करें। जज साहब जो भी हो, अब जज हो गए, पहले जमाना में राजा करते, दोनों पार्टी को सुन लो पहले। ऐसा नहीं कि एक पार्टी आया पूरा रो रही है या रो रहा है कि ऐसे हो गया वैसे हो गया, और दूसरे पार्टी के एब्सेंस में आपने फैसला सुना दिया कि इसे लटका दिया जाए फांसी। ये प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल JUSTICE के अगेंस्ट है। यही प्रिंसिपल ऑफ JUSTICE की बात हम कर रहे हैं। कोई किताब नहीं है, कहीं से कुछ नहीं देखा हमने, कोई LAW ही नहीं है, लेकिन फिर भी ये नेचुरल JUSTICE जो है वो अभी भी यहाँ पे है। ये कहता है कि भाई वर्च्यू ऑफ बर्थ, आपका जन्म हो गया, बस इतना काफी है, कोई किताब रहे ना रहे फर्क नहीं पड़ता है।
दूसरा यहाँ पे कहा कि भाई no one should be जज in his own cause, no one should be a जज इन हिज ऑन कॉज। अपने ही केस में जिसमें स्वयं लिप्त हो, खुद कोई जज नहीं बन सकता। कहीं लिखा हुआ नहीं मिलेगा आपको, लेकिन ये प्रिंसिपल ऑफ नेचुरल JUSTICE है, हर किसी को फॉलो करना है। जितने लॉज पूरे विश्व में बने हैं डेमोक्रेटिक नेशन में, सारे लॉज इन सिद्धांतों को ध्यान में रखते हुए बने। कोई भी LAW का ऐसा प्रोविजन नहीं होगा जो इन तमाम बातों को, जो IDEA OF JUSTICE है, प्रिंसिपल ऑफ JUSTICE है, जो लिखा नहीं है, कहीं नहीं मिलेगा आपको, उसके अगेंस्ट हो।
Yes.
और यदि ऐसा होता है तो फिर वो LAW एक्चुअली LAW नहीं होता है, वो अलग तरीके से चलता है। इसलिए डेमोक्रेसी में, डेमोक्रेटिक कंट्री में इस तरीके की चीजें आपको नहीं मिलेगी। इसमें बाद में ये दोनों तो मेन था, इसमें बाद में एक और तीसरा चीज जुड़ गया, और इसमें ये कहा कि जब कोई जज या फिर जब कोई पीठासीन अधिकारी जो ऊपर बैठ करके एडजुडिकेट कर रहा है, जो फैसला सुना रहा है, न्याय देने की बात कर रहा है, तो इस बात का वो ध्यान रखे कि जो भी ऑर्डर वो पास करेगा उसमें रीजन देगा वो कि आखिर ऐसा उसने क्यों किया। जब आप किसी न्यायालय के जजमेंट्स को पढ़ेंगे, किसी ऑर्डर को पढ़ेंगे, तो उसमें डिसीजन सबसे लास्ट में होता है, लेकिन उससे पहले रीजनिंग होते हैं कि ये चीज पाया गया, ये एविडेंस पाया गया, ऐसे पाया गया, इस तरीके से हुआ, इनका ये आर्गुमेंट था, उनका ये आर्गुमेंट था, और इस तरीके से फिर जा करके एक डिसीजन दिया जाता है जिसमें ये कहा जाता है कि हाँ जी ये वाला चीज ऐसे हो गया। तो रीजनिंग देना बहुत जरूरी है, अदरवाइज क्या होगा, अपनी मनमर्जी करेंगे। कोई भी व्यक्ति, दो व्यक्ति यदि किसी जज के पास गया और अपनी मर्जी से वो कुछ भी बोल दें, एक लाइन लिख दें, ऐसे काम नहीं होना। इसीलिए हम यहाँ पे कहते हैं ये रेशनल होना चाहिए, रेशनल होना चाहिए, रीजनेबल होना चाहिए, अपने मनमर्जी का नहीं होना चाहिए, जो मर्जी आए कर दो। इसका रीजन यह है कि जब कोई व्यक्ति जो डिस्प्यूट किया है, दो व्यक्ति जो पार्टीज हैं, उनके हाथ में यदि ऑर्डर मिलेगा, उनके हाथ में यदि जजमेंट मिलेगा, तो जब वो पढ़ेंगे तो उनको तसल्ली होनी चाहिए पढ़ के कि क्या बात है, भले हम हार गए केस वो अलग बात है, लेकिन क्या गजब का रीजनिंग दिया है जज, उनको तसल्ली होनी चाहिए, फील गुड होना चाहिए। और यदि उस बात से वो इत्तेफाक नहीं रखते, उस बात से वो सेटिस्फाइड नहीं है, तो फिर उसको <clears throat> उसी ऑर्डर के को ऊपरी अदालत में चैलेंज कर सकते हैं। यदि वो रीजनिंग नहीं होगा <coughs> रीजनिंग नहीं लिखा होगा तो आखिर क्या ग्राउंड बना करके आप ऊपरी अदालत में चैलेंज करोगे, क्या पिटिशन में लिखोगे, दिक्कत हो जाएगा। इसीलिए कम से कम चाहे जैसे भी LAW बने डेमोक्रेसी के में, चाहे वो भारत हो कोई और डेमोक्रेटिक कंट्री हो, इन बातों का बहुत विशेष ध्यान रखा जाता है। तो ये वर्ड जो प्रिंसिपल ऑफ JUSTICE है वो बड़ा आसान, आप वैसे पढ़ते किताब में तो पढ़ के वैसे निकल जाते, लेकिन इतना आसान नहीं है।
हेलो
हाँ बताइए।
सर सर सॉरी डिस्टर्ब करने के लिए बीच में। जी <laughs> सर आपने अभी जो टॉपिक बताया है principle of natural justice sir इसमें एग्जांपल भी होगा ना जैसे मेनका गांधी का केस।
राइट, वेरी गुड। मेनका गांधी का केस होगा जिसमें उनका पासपोर्ट को छीन लिया गया था, इंपाउंड कर दिया गया था without having a proper procedure establish by the law. और इसी में ये कहा गया कि बिना उसको सुने तो उसका पासपोर्ट इंपाउंड कर लिए, जिसके कारण वो बाहर नहीं जा सके, उनके बहुत सारे फंडामेंटल राइट्स का वायलेशन हो गया। तो कम से कम सुन तो लेते उसको कि क्या बोलना है, क्यों उसका इंपाउंड कर लिया पासपोर्ट, क्यों ले लिया, ऐसा क्या कर दिया उसने, वो हम बताएँगे बाद में बताएँगे, but yes you are right, ये चीज उससे रिलेट हो सकता है। ठीक है, तो कुल मिलाकर के जब हम बात कर रहे हैं प्रिंसिपल ऑफ JUSTICE की, तो यही प्रिंसिपल ऑफ JUSTICE की बात कर रहा है जिसमें हमें कोई किताब देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ये इतना कॉमन है, इतना इंट्रिंसिक है कि हर डेमोक्रेसी में हर जज जो JUSTICE करने के लिए जाना जाता है उसको ये चीज तो कम से कम ध्यान में रखना चाहिए। यहाँ तक कि जब हम एडमिनिस्ट्रेटिव LAW बनाए, एडमिनिस्ट्रेटिव LAW इसलिए बनाया गया क्योंकि एडमिनिस्ट्रेटिव जो एडमिनिस्ट्रेटर आईएएस हैं, आईपीएस हैं, आईआरएस हैं, आईएफएस हैं, they are administrator, they are the administrator, they are the officers of the government, administration करते हैं। अब आप ये उम्मीद करते हैं कि एक एडमिनिस्ट्रेटर LAW की जानकारी रखे, ये पॉसिबल नहीं है। LAW इतना आसान नहीं है कि हर आईएएस जो बना वो LAW जानता हो, नहीं पॉसिबल है भाई, पॉसिबल ही नहीं है, नहीं कर सकता वो। ये एक स्पेशलाइज चीज है। तो उसके लिए कहा कि देखो ऐसा है कि ये पूरा LAW तो नहीं जान सकता, ये पॉसिबिलिटी नहीं है, इतना क्षमता नहीं है इनके पास, क्योंकि एक स्पेशलाइज चीज है, इसमें बहुत टाइम लग जाएगा, और यदि आपको इसे LAW ही पढ़ाने में टाइम लगा दोगे तो फिर ये एडमिनिस्ट्रेशन कौन करेगा भाई। तो कहा कि देखो ऐसा है, कम से कम इतना जो प्रिंसिपल ऑफ JUSTICE की बात हमने अभी की है, कम से कम इतना LAW, इतना सेंस होना चाहिए आपके पास। बाकी सारे एक्ट और इसमें क्या लिखा नहीं लिखा है वो नहीं भी पता रहे तो चलेगा, लेकिन कम से कम इतना चीज कि जब भी आपके पास कोई व्यक्ति आए तो दोनों पार्टी को सुन लो, ऐसा नहीं कि कोई भी आया तो मतलब कुछ भी कर दो, रीजनिंग दो, कुछ भी कर रहे हो ऑर्डर पास करो तो रीजनिंग दो उसमें।
कम से कम इतना कर लोगे तो कोर्ट का लोड नीचे आ जाएगा। अदरवाइज तुम्हारे ऑर्डर को चैलेंज कर देगा कोर्ट में, फिर घूमते रहना, कोर्ट बुलाएगा तो फिर चक्कर काटते रहना, और चक्कर जब आईएएस और आईपीएस काटेंगे तो उनका काम कौन करेगा, एडमिनिस्ट्रेशन कौन करेगा? तो फिर सिखाया उनके लिए अलग से एडमिनिस्ट्रेटिव LAW बना दिया और उनको पढ़ाया जाता है कि एडमिनिस्ट्रेटिव LAW कम से कम इतना तो जान लो भाई, LAW नहीं पढ़ पाओगे पूरा, नहीं पॉसिबल है, लेकिन कम से कम इतना जानो ताकि फालतू के चक्कर ना काटने पड़े तुम्हें कोर्ट में, और ना तुम्हें और ना जनता को, जिसके लिए तुम काम करते हो, जिसके पैसे पे तुम्हें सैलरी मिलती है, चक्कर ना काटना पड़े। तो ये एडमिनिस्ट्रेटिव LAW का एक सेपरेट दायरा, बाद में हम कभी बात करेंगे उसके लिए, ठीक है। तो यहाँ पे ये कह रहा है कि law is a large body of rules and regulations based mainly on general principle of justice, fair play and convenience, and which has have been worked out by governmental bodies to regulate human activities, ठीक है। उसके बाद भी चीजें हैं। एक बात और बताइए कि क्या अभी एक और क्लास करने के लिए इच्छुक हैं आप लोग? इज इट पॉसिबल? और कभी और बात करें, बताइए।
सर, कर लेंगे।
तो एक मिनट।
पॉसिबल है।
Yes, sir.
मन बोर नहीं हो रहे हो तुम लोग?
नो सर, मजा आ रहा है सर,
नहीं सर, बोर
कर लेते हैं।
मजा आ रहा है
बहुत अच्छे से पढ़ाते हैं सर।
बहुत अच्छी बात है।
लग रहा है सर अभी क्लास स्टार्ट हुआ है।
अच्छा ऐसा बात है, चलो ठीक है फिर ज्वाइन करें। अभी बस बस दूसरे क्लास
सर एक क्वेश्चन पूछना था सर। ओके
सर, लेकिन-
में अभी एक मिनट रुक जाओ, अभी ये लेक्चर खत्म होगा, दो तीन मिनट आराम कीजिए, उसके बाद फिर दोबारा ज्वाइन कीजिए, ठीक है? फिर से हम क्लास करें।
सर फाइव मिनट
दो दो तीन मिनट काफी है।
सर सेम लिंक से ना सर? सर सेम लिंक से ना?
हाँ सेम सेम लिंक से, सेम लिंक से, ठीक है, ओके।